सो हेलो दोस्तों, अभी हम टेलीविज़न के सीरीज़ के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे बहुत से लोगों को मैंने देखा कि कुछ सवाल है आ, sathnibhanasathiya 2 को लेके कि एग्जैक्टली एंड जो sathnibhanasathiya आप सीज़न 1 जिन्होंने देखा था एक्चुअली उनका एंड क्या हुआ। sathnibhanasathiya 2 को जाने दो, लेकिन sathnibhanasathiya 2 जब आया था तो जो 1 वाली कास्ट थी वो भी पहले 31 एपिसोड्स वहाँ पे थी उस शो में, और बाद में एग्जैक्टली एंड क्या हुआ। और जैसे कि वो जो gopi का कैरेक्टर रहता है वो ahem को चूज़ करती है एंड में या जग्गी को, क्योंकि जैसे कि, अ, उन्होंने दिखाया है कि ahem ज़िंदा रहता है। वो जब, अ, फर्स्ट सीज़न में दिखाया था कि शायद वो कोई एक्सीडेंट वैक्सीडेंट में मरता है, लेकिन सेकंड सीज़न में उसको ज़िंदा दिखाया, वो गहना की फैमिली उसको बचाती है एंड, अ, उसकी याददाश्त जाती है, लेकिन वो याददाश्त वापस लाती है gopi। वो बोलती कि एटलीस्ट वो माँ, मतलब, अ, एक माँ को अपना बेटा मिल जाएगा, लेकिन मैं भले ही मतलब प्यार तो वो शायद ahem से ही करती है ऐसा दिखा है, लेकिन जग्गी उसकी जिम्मेदारी था एक्चुअली, क्योंकि जब ये मर गया था उसको लगा था तब उसके लाइफ में उसने ही उसको संभाला और बाद में उसने उससे शादी की रही थी। तो डेफिनेटली उसका ये कहना रहता है कि कभी-कभी प्यार से ज़्यादा जिम्मेदारी कोई एक्सेप्ट करना पड़ता है, और शायद जिम्मेदारी ही एक्सेप्ट करना उसको, उसका एक डायलॉग है शायद मुझे याद नहीं अभी, लेकिन वो बोलती कि जिम्मेदारी कोई हम चूज़ कर लेते हैं भले प्यार को नहीं करते, तो इस टाइप का डायलॉग है। तो उसका अगर आपको सिंपल बात भाषा में बोलूँ कि एग्जैक्ट एंड क्या था, एंड देखो उन्होंने ये दिखा है कि उन्होंने वो ऐसे भी भगा दिया था वो शो, मतलब, आ, मैंने सुना है कि वो जो, आ, कनक का है कि सही बोला मैं ना, उसका कैरेक्टर का और रियल कोकिला का झगड़ा कुछ, मतलब क्या रूपल पटेल है ना वो, हाँ, तो उसका झगड़ा भी हुआ था ऑन सेट, और उनमें बहुत झगड़े वगड़े चल रहे थे सीज़न 1 और सीज़न 2 के कैरेक्टर्स में, ऐसा मैंने सुना है। और इसलिए सीज़न 1 वालों को बहुत जल्दी वहाँ से, अ, निकाल ही दिया, ऐसा भी कह सकते। तो कैरेक्टर एंड क्या है मैं क्लियर बोल देता हूँ। देखो gopi जग्गी को चूज़ करती है और वो ऐसा बोलते हैं कि वो कोकिला एंड कंपनी बोलती बाद में कि हम जो भी प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट कर लेंगे राजकोट जाके। सो ये उन्होंने एंड दिखाया और एंड कर दिया। तो देखो ओवरऑल अगर बात करें तो एग्जैक्टली यही एंड है कि gopi जग्गी को चूज़ करती है ना कि ahem। और अगर आप ओवरऑल बात करें, हालांकि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया इन्होंने जो एंड किया, लेकिन अगर पूरा ओवरऑल अगर हम सोचे, सबसे पहले से याद करो जब अनीता उसके जीवन में थी, बाद में मानसी भी थी। मतलब जब वो छोड़ता रहता है, जब भी उनके गैप्स दिखाए कि दस साल बाद मिले या इतने साल बाद मिले, उतने साल बाद मिले, तब भी gopi को ahem मतलब उतना वो बढ़िया कैरेक्टर नहीं था एक दूसरे का कपल अगर बात करें। उल्टा जग्गी की बात करें दूसरे साइड से तो वो पहले से ही उससे प्यार करते हुए दिखाया है, तो उसको वो ज़्यादा मेरे अकॉर्डिंग देखो ये मैं शायद डिफेंड कर रहा हूँ एक्चुअली जग्गी के कैरेक्टर को। मैं सच्चे दिल से बोलूँ तो मुझे वो gopi और ahem वो वाला एंड जो है वो बिल्कुल पसंद नहीं आया, लेकिन इन्होंने यही दिखाया है। तो इन शॉर्ट क्या है, तो यही समझ लीजिए दोस्तों कि जग्गी को उसने एक्सेप्ट कर लिया और बाद में कोकिला बोलती हम वहाँ पे जाके सॉर्ट आउट कर लेंगे, लेकिन सच बोलूँ तो क्या सॉर्ट आउट करेंगे, आई I mean mean, यही एंड था, उनको सिर्फ दिखाना था कि अब ये शोज छोड़ रहे तो राजकोट जाके सॉर्ट आउट करेंगे, ये बोलते जो उलझन है वो सॉल्व करेंगे। लेकिन gopi का क्लियर माइंड दिखाया है कि she choose Jaggi over Ahem because भले उसको आज प्यार है नहीं है ahem से, एक टाइम पे ज़रूर था, जग्गी से उसने कभी प्यार नहीं किया, ये बात भी उतनी सही है, लेकिन एक जिम्मेदारी के तौर पे उसने जग्गी के साथ अन्याय नहीं किया, क्योंकि क्योंकि फिर तो उसके लाइफ के लिए कुछ बचा नहीं था भाई, बंदा सिर्फ उसके लिए ही जीता है एक्चुअली, ये दिखा भी दिखाया भी है। सो दैट्स इट. सो यही है कि Gopi choose Jaggi over Ahem. So anyways दोस्तों, ये एक मेरा लगा यार मुझे कि बहुत से sathnibhanasathiya फैंस को मे बी ये कन्फ्यूजन था, एंड दैट्स इट. एनीवेज दोस्तों, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। Thank you guys, bye.